हाय एवरीवन, आज हम लोग इस वाले पार्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे ADRE skill test 2024 को। और इस वाले वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा प्रीवियस ईयर का जो पेपर आया था आप लोगों का 2022 का, उसमें से हम लोग आज पावर पॉइंट का जो भी स्लाइड आया था वो हम लोग इन डिटेल में प्रैक्टिकल करके सीखेंगे और आप लोगों को इन डिटेल में सारा कुछ समझ में आएगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आप लोग को इसी तरह का वीडियो आने वाले दिनों में computer skill test के रिगार्डिंग मिलता रहे। और एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है जिनको नहीं पता है, यहाँ पर मैं आप लोग का एक से दो मिनट लूँगा, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैंने ऑलरेडी ADRE skill test के लिए एक डिटेल कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिनको नहीं पता है वो बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो प्राइस है 259 है, अभी स्पेशल ऑफर चल रहा है, तो इसका जो प्राइस है 259 है और आने वाले कुछ ही दिनों में इसका जो प्राइस है 399 हो जाएगा। और इसके अंदर इन डिटेल में सारा कुछ कवर किया जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप लोग को 10 full mock test with video solution मिलेगा, फुल सिलेबस कवरेज रहेगा इसमें based on previous year question. और यहाँ पर क्या रहेगा, मास्टर लेक्चर, जिसमें हम लोग बेसिक को सीखेंगे और जो भी गाइडेंस है वो भी मिलेगा। ये तो मिलेगा ही मिलेगा 10 full mock test with video solution. इसके अलावा आप लोगों को बेसिक और गाइडेंस भी मिलेगा और साथ ही साथ आप लोगों को प्राइवेट डाउट ग्रुप मिलेगा, जहां पर आप लोग मल्टीपल डाउट्स को पूछ सकते हो, ठीक है। और इसके साथ फ्री बोनस है आप लोगों का एक hour one paid PDF course, आप लोग को एक फ्री पेड पीडीएफ कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ सीपीटी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो डिफरेंट एग्जाम में आया है वो भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। दो चार क्वेश्चन आप लोगों को प्रीवियस ईयर का मिल जाएगा डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स का, ठीक है। तो ये आप लोग अपने हिसाब से बाय कर सकते हो। अगर आप लोगों को लगता है बाय करना तो आप लोग बाय कर सकते हो। और इसका जो वैलिडिटी रहेगा सिक्स मंथ का रहेगा। अगर आप लोग को बाय करना है तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोगों को जो ऐप का लिंक है वो मैं दे दूंगा और साथ ही साथ आप लोग का वेबसाइट का लिंक भी मिल जाएगा। वहां से आप लोग वेबसाइट या फिर ऐप में रजिस्टर होके आप लोग इस कोर्स को बाय कर सकते हो और आप लोग वीडियो जो है ऐप में भी एक्सेस कर सकते हो, साथ ही साथ वेबसाइट में भी एक्सेस कर सकते हो। और भी डिटेल में अगर आप लोगों को जानकारी चाहिए इसके बारे में तो मैंने जो इंट्रोडक्शन वाला एक वीडियो बनाया था ADRE skill test के रिगार्डिंग, तो वो वाला वीडियो आप लोग एक बार जरूर से जरूर देख लेना। उसमें मैंने आप लोग का सिलेबस क्या कुछ आता है, पेपर क्या कुछ आया था 2022 के अंदर, इन डिटेल में सारा कुछ मैंने डिस्कस करा है, तो वो वाला वीडियो जरूर से जरूर आप लोग देख लेना। तो चलो आज का लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर पहले हम लोग क्वेश्चन के इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे और आज हम लोग पावर पॉइंट को ही डिस्कस करेंगे और आने वाले दिनों में वर्ड और एक्सेल का भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो आया था वो भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो क्या कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, create a Microsoft PowerPoint file and save the file with the file name PPT test in the directory ADRE skill test registration number in the desktop of your computer. तो आप लोगों को एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना है, साथ ही साथ उसको सेव कर देना है डेस्कटॉप के अंदर पीपीटी टेस्ट के नाम से, और आप लोग का नेम और रजिस्ट्रेशन नेम और रोल ने, नेम और रजिस्ट्रेशन नंबर देके वहां पर सेव कर देना था, ठीक है।
और सेव का जो भी प्रोसेस है वो आने वाले दिनों में आप लोग को मैं प्रोवाइड कर दूंगा, एक वीडियो किस तरह से सेव करते हैं वो सारा आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो अभी हम लोग जो भी स्लाइड आया था वो प्रैक्टिकल करके सीखेंगे। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, create the slide as given and follow the instructions. और मैं आप लोग को एक बात बता दूं, आप लोग का जो पावर पॉइंट का क्वेश्चन आया था उसमें किसी किसी शिफ्ट में तीन स्लाइड था, किसी शिफ्ट में चार भी था और किसी शिफ्ट में पाँच भी था। तो मोस्टली जो देखा गया था चार और पाँच स्लाइड आप लोग को पावर पॉइंट के अंदर आता है, तो आप लोग को पहले से ही प्रिपेयर होना है। तो मैं जो आप लोगों को बोला अभी इंट्रोडक्शन वाला जो वीडियो है वो देख लेना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो जरूर से जरूर देखना आप लोग, ठीक है। तो स्लाइड वन दिया गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स। जो भी 2022 के अंदर जो भी स्टूडेंट ने एग्जाम दिए होंगे उनको पता है कि इसी तरह का क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिला था, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर कंप्यूटर्स। और यहाँ पर कुछ बुलेट पॉइंट था, तो ये स्लाइड वन हो गया। Then slide to के अंदर दिया था टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स, उसके बाद ये कुछ लिखना था आप लोगों को। और उसके बाद क्या कुछ दिया गया था आप लोगों का पॉपुलेशन ऑफ इंडिया कुछ था, then आप लोगों को कैटेगरी और डिटेल था, और ये सारा कुछ आप लोगों को टेबल के फॉर्मेट में फिल करना था, ठीक है। और स्लाइड फोर में आप लोगों को कुछ इस तरह से एक इक्वेशन आप लोगों को यहाँ पर क्या था इंसर्ट कराना था। तो ये किस तरह से करते हैं अभी प्रैक्टिकल करके सीखेंगे तो आप लोग को इन डिटेल में समझ में आ जाएगा। उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया जो कि आप लोग को फॉलो करना है। Create all the slide as given, आप लोग को जो भी स्लाइड दिया गया है वो आप लोग को बनाना है। फॉन्ट टाइप जो रहेगा आप लोगों को कैलिब्री रखना है, फॉन्ट का जो भी फॉन्ट टाइप रहेगा वो कैलिब्री रखना है आप लोग को। फॉन्ट फॉन्ट साइज सिक्सटी रखना है टाइटल के लिए, जो भी टाइटल है, जैसे कि ये वाला टाइटल है और जैसे, जैसे कि ये वाला टाइटल है, इसके लिए आप लोग को सिक्सटी रखना है। और जो भी आप लोग को रेस्ट पार्ट है उसके लिए थर्टी रखना है। जो भी कंटेंट वाला पार्ट रहता है ना, जैसे कि मैं एक बार आप लोग को दिखा दूँ, ये जो कंटेंट का पार्ट है वो ट्वेंटी टू का आप लोग का साइज रहेगा, ठीक है। बाकी जो बोल्ड वगैरह है वो कुछ भी मेंशन आप लोग के एग्जाम के अंदर नहीं किया गया था। कभी कभी क्या होता है बोल्ड वगैरह दिया रहता है इन डिटेल में, कभी कभी इंस्ट्रक्शन इन डिटेल में नहीं दिया रहता है, लेकिन उस अगर कभी भी नहीं दिया हो तो उस उस केस में क्या करते हैं हम लोग, जो भी यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर दिखता है उसी के बेस पे हम लोग चलते हैं, ठीक है। तो चलो हम लोग प्रैक्टिकल करके एक एक करके समझ लेते हैं। तो मैं यहाँ पर पावर पॉइंट को ओपन कर लेता हूँ। एक बार मैं इसको क्या करता हूँ, इसको क्लोज ही कर देता हूँ, ज़्यादा बेटर है। मैंने यहाँ पर देखो पावर पॉइंट को ओपन कर लिया है और मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो ये जो पार्ट है ये ये मैं टाइप करके अभी आप लोग को नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि टाइप करने आप लोग एग्जाम में टाइप करना पड़ेगा, लेकिन मैं यहाँ पर टाइप नहीं करूंगा, मैं कॉपी पेस्ट कर दूंगा और जो भी फॉर्मेटिंग वगैरह है वो मैं आप लोग को इन डिटेल में समझाऊंगा। टाइपिंग अगर मैं यहाँ पर करने बैठूँ तो वीडियो का लेंथ जो है बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पावर पॉइंट को आप लोग को ओपन कर लेना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो इस तरह से आप लोगों को कुछ दिखता है और जो भी एक एक करके आप लोग को दिया गया वो सारा आप लोग को क्रिएट करना है। तो यहाँ पर ऑलरेडी एक बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से मैं सिर्फ टेक्स्ट को क्या करूंगा, कॉपी करूंगा, ध्यान रखना टेक्स्ट को कॉपी करूंगा, बाकी जो फॉर्मेटिंग वगैरह है वो आप लोग को इन डिटेल में समझ में आएगा। तो मैं एक एक करके कॉपी कर लेता हूँ टेक्स्ट को, ठीक है। तो ये मैंने टेक्स्ट को जस्ट कॉपी किया, कंट्रोल सी करा, लेकिन आप लोग को ध्यान रखना आप लोगों को पर सारा चीज़ टाइप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने आया, और जब भी आप लोग देख सकते हो न्यू स्लाइड दिया गया है ना, तो न्यू स्लाइड ये बाय डिफॉल्ट आप लोग को ये खुल के आएगा, ठीक है। और यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड का टाइप दिखता है आप लोग को। एक टाइटल स्लाइड है ये वाला, टाइटल एंड कंटेंट वाला आता है, सेक्शन आता है। तो ये देखो कुछ भी मेंशन नहीं किया गया, तो आप लोग को जो आप लोग का बाय डिफॉल्ट आता है उसी में हम लोग बना लेंगे। तो क्लिक टू ऐड टाइटल, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, टाइटल अभी मैंने जो भी कॉपी किया यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पेस्ट कर दूंगा। और ये देखो मैं कीप टेक्स्ट ओनली रख रहा हूँ ताकि आप लोग को फॉर्मेटिंग जो है वो मैं आप लोग को इन डिटेल में समझा पाऊँ, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर नॉर्मल सा बस कॉपी पेस्ट करा है। ये आप लोगों को क्या करना है, आप लोग को टाइप कर लेना है। और जो भी ये वाला टेक्स्ट है ये मैं क्या करता हूँ, ये वाला जो है ये वाला पार्ट ये मैं बस कॉपी करूंगा, ठीक है। ये मैं नॉर्मल सा कॉपी करूंगा, आप लोग को मैं इन डिटेल में सारा कुछ समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको टेक्स्ट के फॉर्म में क्या करता हूँ, यहाँ पर आप लोग को इसी तरह से टाइप कर लेना है। जैसे जैसे आप लोग टाइप करोगे, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ एक बार, बैक स्पेस आप लोग जैसे यहाँ तक लिख लोगे देन इंटर, ठीक है। जैसे कि ये लिखोगे देन इंटर, बस इसमें कुछ नहीं है, टाइप तो आप लोग कर ही लोगे, इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो एक बार मैं सारा एक एक करके कर ही लेता हूँ, ठीक है। देन एक ही एक ही बार में मैं क्या करूंगा, नहीं तो चलो एक एक करके ही देखते हैं, कोई इशू नहीं है। तो मैं ये कर लिया हूँ, ठीक है। इसको आप लोग देखो अपने हिसाब से, जैसे ये वाला आप लोग को दिख रहा है प्लस वाला आइकॉन, इसको आप लोग थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हो अपने हिसाब से। तो इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, इसको चाहो तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लो आप लोग, इसको भी मैं चाहूँ तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लूंगा, ठीक है। तो इस तरह से हो गया। इसका पहले हम लोग क्या देखेंगे, साइज देखेंगे। तो इसका साइज क्या है, इसको आप लोगों को पहले तो क्या करना है, इसे माउस रखना है, देन सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके होम टैब के अंदर ही इसको क्या हम लोग का था क्वेश्चन के अंदर मैं अगर दिखा दूँ आप लोगों को, कैलिब्री था आप लोगों का जो फॉन्ट टाइप था कैलिब्री रखना है, तो आप लोगों को कैलिब्री रखना है। और टाइटल का साइज 60 रहेगा और बाकी जो भी रेस्ट पार्ट रहेगा उसके लिए 30 रहेगा, ये चीज़ें ध्यान रखना। तो मैं ये ओपन कर लिया, इसको सेलेक्ट करा, सेलेक्ट करके आप लोगों को कैलिब्री देखो ये लाइट है, लेकिन आप लोग क्या बोला गया, जस्ट कैलिब्री रखना है, ठीक है, ध्यान रखना। कैलिब्री बोला है तो कैलिब्री रख देंगे। और ये देखो बोल्ड फॉर्म में हम लोग को दिख रहा था, तो हम लोग बोल्ड कर लेंगे। आप लोग कंट्रोल बी भी करोगे तो भी ये हो जाएगा, और आप, आप लोग यहाँ पर भी क्लिक करोगे तो भी हो जाएगा। तो देखो ये बोल्ड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन के अंदर देख सकते हो ये बुलेट पॉइंट है। तो बुलेट पॉइंट किस तरह से लगाते हैं, देखो ये बॉक्स वाला बुलेट पॉइंट है, तो हम लोग बॉक्स वाला बुलेट पॉइंट को यहाँ पर दे देंगे। तो चलो मैं यहाँ पर बॉक्स वाला बुलेट पॉइंट जो है यहाँ पर मैंने सेलेक्ट करा सारा का सारा। पहले आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है, लेकिन देन आप लोग को होम टैब के अंदर ही पैराग्राफ सेक्शन के अंदर जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग को बुलेट वाला दिख रहा है, ठीक है। ये नंबरिंग बुलेट है और यहाँ पर कुछ स्टाइल वाला बुलेट है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, बॉक्स वाला बुलेट था, तो मैंने बॉक्स वाला बुलेट में क्लिक कर दिया तो कुछ इस तरह से दिख रहा है, लेकिन आप लोगों को कुछ यहाँ पर इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। देन ये सेलेक्ट किया हुआ, इसका साइज क्या बोला गया था, 30, तो हम लोग क्या करेंगे, 30 कर लेंगे। फॉन्ट में जाके यहाँ पर आप लोग को 30 टाइप कर देना है, देन इंटर कर देना है। जैसे ही इंटर करोगे ये 30 का साइज हो जाएगा। देन ये देखो आप लोग अगर देखो तो ये सारा एक स्ट्रेट लाइन में दिख रहा है, तो आप लोग को क्या कर देना है, लेफ्ट की लेफ्ट की ओर अलाइनमेंट कर देना है। जैसे मैंने लेफ्ट की ओर अलाइनमेंट करा तो ये देख सकते हो ये लेफ्ट की ओर अलाइनमेंट हो चुका है। अब आप लोग को सही से दिख रहा है, ठीक है। इसको आप लोग थोड़ा सा बड़ा छोटा कर सकते हो अपने हिसाब से। ये टेक्स्ट बड़ा नहीं होगा, चीज ध्यान रखना, ये जस्ट बॉक्स आप लोग का जो है वो बड़ा होगा, ठीक है, ध्यान रखना।
उसके बाद ये जो था ये आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है, सेलेक्ट करके बोल्ड कर देना है, क्योंकि आप लोगों का जो क्वेश्चन के अंदर दिया गया बोल्ड दिया गया और इसका देखो कलर दिया गया, कलर आप लोग को इंस्ट्रक्शन में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया, लेकिन आप लोग को देना है। अगर आप लोगों को कुछ भी मेंशन नहीं किया जाए और स्लाइड में आप लोग का दिया रहे तो आप लोग को देना है, ये चीज़ें ध्यान रखना। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया सारा का सारा, देन आप लोग को फॉन्ट के अंदर यहाँ पर चले जाना है। आप लोग कुछ भी कलर चाहो तो दे सकते हो, लेकिन अभी इस केस में ये वाला कलर दिया गया तो हम लोग ये वाला कलर ही रहने देंगे और इसको थोड़ा सा ऊपर की ओर कर लेंगे और इसको भी थोड़ा सा ऊपर की ओर कर लेंगे ताकि ये सही से दिख जाए। इस तरह से आप लोग को ड्रैग कर देना है माउस में लेफ्ट क्लिक करके। तो ये आप लोग का बन चुका है पहला वाला और ये मैंने यहाँ पर रख दिया, ठीक है। आप लोग देख सकते हो इसी तरह से आप लोग का बन चुका है। इसको थोड़ा सा आप लोग क्या करना है, इस तरह से इसको थोड़ा सा मैं ये कर लेता हूँ और देन यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। अब आप लोग देख सकते हो सेंटर जो है ये एज इट इज़ आ चुका है आप लोगों का। आप लोग थोड़ा बहुत अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं होगा। तो ये फर्स्ट वाला स्लाइड बन चुका है। इसी तरह से दूसरा स्लाइड बनाना है तो आप लोग न्यू स्लाइड ले लेंगे, टाइटल स्लाइड वाला। तो मैं फिर से टाइटल स्लाइड एक बार ले लेता हूँ और यहाँ पर क्या दिया गया था, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ जल्दी से, कंट्रोल सी करा, देन मैं यहाँ पर आया, देन यहाँ पर, देन मैं यहाँ पर नॉर्मल टेक्स्ट में ले लिया, देन इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ जो भी बुलेट्स पॉइंट्स हैं, क्योंकि मैं अगर ये सब टाइप करूँ तो ये ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। और मैं नहीं चाहता हूँ कि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथ हो जाए। इसको मैं नॉर्मल में कर लेता हूँ, चलो इसको मैं नॉर्मल फॉर्मेट में कर लिया हूँ। उसके बाद इसका साइज क्या है देखना फिर से, अगर आप लोगों को पहला वाला समझ में नहीं आया तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके आप लोगों का साइज क्या रहना है, सिक्सटी देना है, तो मैं सिक्सटी कर लूँगा। और टाइप क्या रहेगा, कैलिब्री रहना है, तो आप लोगों को कैलिब्री कभी कभी बोलेगा कुछ भी बोल सकता है, रियल ब्लैक कुछ भी, तो इस केस में कैलिब्री बोला है तो हम लोग कैलिब्री रख लेंगे, ठीक है। और बोल्ड कर देंगे क्योंकि बोल्ड सभी में दिख रहा है तो हम लोग बोल्ड कर देंगे। और इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से यहाँ पर लेके आ जाएंगे। और देन इसको भी क्या करेंगे, इसको हम लोग का थर्टी का साइज बोला गया है तो मैं थर्टी का साइज करूँगा और ये भी बोल्ड फॉर्म में कर देना है। और यहाँ पर आप लोगों का देख सकते हो, मैं एक बार दिखा देता हूँ क्वेश्चन के अंदर आप लोग को यहाँ पर डिफरेंट बुलेट पॉइंट दिया गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो एरो वाला बुलेट पॉइंट दिया गया है, तो हम लोग एरो वाला बुलेट पॉइंट को देख लेंगे, दे देंगे। बुलेट पॉइंट देने के लिए सेलेक्ट कर लेना है, सेलेक्ट करके पैराग्राफ में आ जाना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करके ये जो स्टाइल दिख रहा है यहाँ पर क्लिक कर देना है। देन आप लोग को लेफ्ट की ओर ये क्या करना है, सारा का सारा लेफ्ट की ओर अलाइनमेंट कर देना है। आप लोगों को जस्टिफाई भी बोलेगा तो अभी जस्टिफाई भी इसी लेफ्ट और जस्टिफाई अभी जो है केस सेम ही दिखेगा। अगर सेंटर करूँ तो इस तरह से दिखेगा और राइट करूँ तो इस तरह से दिखेगा। तो अभी आप लोग को लेफ्ट रख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रख दिया। उसके बाद इसको क्या करूँगा मैं, थोड़ा सा जैसे कि क्वेश्चन के अंदर है देख लेता हूँ मैं, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसको इस जगह में करूँगा और थोड़ा सा इसको ड्रैग करके यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। नहीं तो इसको भी आप चाहो तो लेफ्ट की ओर थोड़ा सा ले सकते हो। तो चलो मैं यहाँ पर रख देता हूँ। और इसका जो कलर था, कलर चेंज करने के लिए इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके आप लोगों को फिर यहीं पर चले आना है, फिर यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप लोग का दूसरा वाला स्लाइड बन चुका है। उसी के साथ हम लोग को तीसरा वाला स्लाइड में क्या दिया गया वो बनाना है।
तो ये वाला तो ये वाला के लिए देखो कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है, तो आप लोग कंटेंट वाला स्लाइड ले लेना एक एगो। तो चलो हम लोग एक डिफरेंट स्लाइड अब लेते हैं। न्यू स्लाइड में चले जाना है, न्यू स्लाइड में जाके आप लोग टाइटल एंड कंटेंट वाला लूंगा, ठीक है, जिसमें देखो टाइटल भी आएगा, साथ ही साथ कंटेंट आएगा जो कि टेबल है। यहाँ से आप लोग देखो बहुत सारा चीज़ें ले सकते हो, स्टॉक इमेज, और यहाँ पर आप लोग पिक्चर्स वगैरह शेप इंसर्ट करा सकते हो, स्मार्ट चार्ट करा सकते हो, बहुत सारा चीज़ें देखने को मिलता है। Three D model, insert video, video तो आप लोग के एग्जाम में नहीं आता है, टेबल आता है, कभी कभी चार्ट भी आ जाता है, ठीक है। और डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट में आप लोग को चार्ट भी देखने को मिला है, तो वो आने वाले दिनों में मैं आप लोग को चार्ट भी कराऊंगा, ठीक है। आप लोग बस बने रहो। उसके बाद क्या दिया गया है, यहाँ पर मैं कॉपी कर लेता हूँ, जो भी टाइटल दिया गया है ना वो मैं जस्ट कॉपी करूँगा। तो यहाँ पर मैं ये वाला जो पार्ट है इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी करा और यहाँ पर मैं आया, देन यहाँ पर गया, देन यहाँ पर क्या करूँगा, नॉर्मल मैं यहाँ पर देखो टेक्स्ट के फॉर्म में कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। इसका साइज क्या है सिक्सटी, तो मैं यहाँ पर क्या कर लूँगा सिक्सटी करूँगा, और ये क्या रहेगा आप लोगों का कैलिब्री रहेगा, तो मैं यहाँ पर कैलिब्री कर लेता हूँ, कैलिब्री, ये कैलिब्री रहा, देन बोल्ड था तो बोल्ड कर दिया मैंने। और इसको आप लोग चाहो तो सेंटर की ओर कर सकते हो, जैसे कि देखो सेंटर और ये आप लोग का जस्टिफाई होता है, तो मैं सेंटर की ओर कर लेता हूँ। और इसको थोड़ा बहुत आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, तो मैं इसको बाद में एडजस्ट करूँगा, पहले टेबल ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, आप लोग जब भी टेबल इंसर्ट करो ना, पहले ये देख लो टेबल के अंदर कि कॉलम कितना है और रॉ कितना है। कॉलम हम लोग किसको बोलते हैं, ये वाला, ये वाला पार्ट, ये जो सीधा दिख रहा है आप लोग को वर्टिकल, इसको हम लोग कॉलम बोलते हैं, और ये इसको हम लोग रॉ बोलते हैं जो हॉरिजॉन्टल पार्ट है। तो ये एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर कितना आप लोग देख सकते हो, रो आप लोगों का पाँच है और कॉलम दो है, तो टू इंटू फाइव का आप लोगों को टेबल इंसर्ट कराना पड़ेगा। तो चलो हम लोग टेबल इंसर्ट करा लेते हैं। टेबल इंसर्ट कराने के लिए आप लोग को यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। अगर आप लोग ब्लैंक पेज में भी करना चाहते हो तो ब्लैंक पेज में भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसमें भी टेबल इंसर्ट करा सकते हो। उसके लिए मैं आप लोग को लास्ट में थोड़ा सा बता दूंगा, ठीक है। तो अभी आप लोग क्या करना है, टेबल में क्लिक कर देना। टेबल में जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंसर्ट टेबल। तो कॉलम आप लोगों को कितना था, टू कॉलम था, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टू कर दूंगा। रॉ कितना था, फाइव था, तो मैं यहाँ पर फाइव कर दूंगा, देन ओके कर दूंगा। जैसे मैंने ओके करा तो यहाँ पर देख सकते हो एक टेबल का फॉर्मेट आ चुका है जो कि बाय डिफॉल्ट रहता है। आप लोगों का टेबल का अगर मान लो यहाँ पर आप लोग क्लिक कर देना है, यहाँ पर आप लोगों का टेबल डिजाइन दिख रहा है ना, आप लोगों का बाय डिफॉल्ट यही खुल के आएगा। आप लोग कल को मान लो कि ये स्टाइल देना है, ये वाला स्टाइल देना है, कुछ भी स्टाइल आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हो, ठीक है। देखो डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल आप लोग जो भी स्टाइल रखना चाहते हो, अगर आप लोग कोई भी स्टाइल नहीं रख सकते हो, देना चाहते हो तो यहाँ पर दे दो। देखो नो स्टाइल, ठीक है, तो नो स्टाइल करने के लिए बस यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आप लोग अपने हिसाब से कोई भी दे सकते हो, लेकिन इस केस में अभी हम लोग का ये वाला स्टाइल है, ठीक है, ये नॉर्मल वाला स्टाइल, तो हम लोग ये वाला दे देंगे। और जो भी डाटा है वो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, देन इसको फिल करूँगा, देन एज इट इज इसी तरह से कर लूँगा, ठीक है। तो ये जो डाटा है ये मैं कॉपी कर रहा हूँ, बस कंट्रोल सी करा, और यहाँ पर आ गया मैं। देन यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दूंगा। एक चीज़ ध्यान रखना, आप लोग को सारा कंटेंट टाइप करना पड़ेगा, तो आप लोगों का टाइपिंग स्पीड बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, जो कि मैंने फर्स्ट वाले जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है वो उसमें सारा कुछ बताया है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सारा पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर चलो मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो देखो ये कीप सोर्स हो रहा है, तो मैं यहाँ पर कीप सोर्स ही कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और जो भी फॉर्मेटिंग है इसको क्या करता हूँ, मैं चाहूँगा तो यहाँ पर क्लियर भी कर सकता हूँ। तो चलो मैं क्लियर नहीं करता हूँ, इसको रहने देता हूँ। चलो मैं फॉर्मेटिंग जो है ये क्लियर कर देता हूँ एक बार, ठीक है, क्योंकि ये सारा सोर्स से आ चुका है। तो यहाँ से मैं जाऊँगा, यहाँ पर मैं क्लियर करना चाहूँ तो ये देखो क्लियर हो चुका है। आप लोग जब टाइप करोगे ये सारा कुछ इस तरह से दिखेगा। देन आप लोग का देखो ये तो आप मैंने टाइटल का साइज 60 कर दिया, और ये वाला आप लोग क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके क्या साइज था, अगर आप लोग को ध्यान हो तो 30 का साइज था, तो आप लोगों को 30 कर देना है, देन इंटर कर देना है। जैसे मैंने 30 साइज करा तो देखो ये 30 साइज हो चुका है, और ये सारा का सारा आप लोग को बोल्ड दिख रहा है, तो आप लोग को बोल्ड कर लेना है, ठीक है। ये देखो बोल्ड में दिख रहा है, ठीक है, तो आप लोग को बोल्ड करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये सारा को सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करके बोल्ड कर दूंगा। जैसे ही मैंने बोल्ड करा तो कुछ इस तरह से दिख रहा है, लेकिन ये देखो अभी इस तरह से नहीं दिख रहा है, आप लोग को यहाँ पर कुछ और दिख रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा एडजस्ट करना है, मतलब एडजस्ट वाला काम आप लोग को कर लेना है। तो मैं यहाँ से देखो यहाँ पर आप लोग कर्सर लेके जाना है, कर्सर जैसे ही लेके जाओगे तो आप लोग कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। इसको आप लोग को लेफ्ट में क्लिक करना है माउस में, देन इसको आप लोग ड्रैग कर सकते हो अपने हिसाब से। इसको थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं, आप लोग अपने आराम से कर सकते हो। देन इसको आप लोग सेलेक्ट करके क्या कर सकते हो, इसको मूव भी कर सकते हो, ठीक है। मैंने मूव करा, देन यहाँ पर रख दिया, देन इसको यहाँ पर रख दिया। कल को मान लो कि ये वाला जो टेक्स्ट का कलर है, टेक्स्ट का कलर को चेंज करने बोले तो आप लोग टेक्स्ट का कलर को भी यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो मैंने येलो करा तो येलो आ चुका है, तो इस केस में व्हाइट था तो मैं व्हाइट ही रहने दूंगा, इसको नहीं छेड़ूंगा, ठीक है। कल को हो सकता है कि ये वाला टेक्स्ट जो है आप लोगों को क्या बोल दे कि ये आप लोगों को येलो में दिखना चाहिए तो येलो में रख दो, ऑरेंज आप लोग को रेड में देखना चाहिए तो रेड में देख लो। देन आप लोग ये वाला जो है इसका जो आप लोग देख सकते हो बाय डिफॉल्ट अगर आप लोग करते हैं ना तो आप लोग को लेफ्ट में लाइन दिखता है। तो यहाँ से आप लोग ये वाला सिर्फ और सिर्फ देखो मैंने ये वाला जो हेडिंग है, सॉरी ये वाला जो हेडिंग है, हेडिंग को सेलेक्ट करा है। हेडिंग को सेलेक्ट करके आप लोग देखो इसको आप लोग जस्टिफाई भी कर सकते हो। तो मैंने देखो इसको सेंटर की ओर जस्टिफाई रखा है, क्यों रखा है, क्योंकि आप लोगों का क्वेश्चन के अंदर ही सेंटर की ओर है, तो मैंने सेंटर की ओर ही कर दिया। और कल को हो सकता है कि ये वाला भी पार्ट आप लोगों को सेंटर में हो या, या फिर जस्टिफाई हो या फिर राइट की ओर है, जो भी आप लोग को बोला जाए वही करना है। तो इस केस में लेफ्ट में है तो मैं लेफ्ट में ही रहने देता हूँ। और आप लोग देख सकते हो क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा स्पेस है तो आप लोग को स्पेस थोड़ा सा रख ही देना है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा बड़ा छोटा आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और कल को आप लोग को देखो उस तरह से, लेकिन एग्जाम में नहीं आता है। कल को हो सकता है कि आप लोग को जो हेडिंग जो है, हेडिंग को कल को सेंटीमीटर में चेंज भी करने बोल दे, ठीक है। स्प्लिट होता है, ये सारा चीज़ स्प्लिट भी करते हैं, तो वो हम लोग अलग वीडियो में समझेंगे स्प्लिट किस तरह से करते हैं, क्यों काम में आता है, डिफरेंट डिफरेंट। जैसे कि ये वाला मेरे को स्प्लिट करना है, ठीक है। ये वाला पार्ट अगर मैं बोलूँ कि स्प्लिट करना है, टू टू पार्ट में मेरे को स्प्लिट करना है, ठीक है।
तो मैं अगर यहाँ पर स्प्लिट करूँ तो देख सकते हो ये कॉलम को मैं अगर टू पार्ट में स्प्लिट करूँ, चलो मैं तीन पार्ट में करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये कॉलम अभी देखो तीन पार्ट में स्प्लिट हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो ये एक एक पार्ट, ये एक पार्ट और ये एक पार्ट। तो इस तरह से स्प्लिट भी आता है एग्जाम में कभी कभी, तो वो देखो थोड़ा हाई लेवल एग्जाम में आता है। तो लेकिन मैं आप लोगों को इन डिटेल में सारा कुछ भी समझाऊंगा, आने वाले दिनों में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी हम लोग प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन कर रहे हैं, तो प्रीवियस ईयर में जो था वो मैंने आप लोग को बता दिया। तो इस तरह से आप लोग को ये वाला करना था। और कल को देखो साइज अगर बढ़ाना है तो लेआउट में चले जाना है। हाइट जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये वाला जो हाइट वाला पार्ट है, देखो यहाँ पर मैं बढ़ा रहा हूँ, हाइट बढ़ रहा है ना, लेकिन मैं अभी अंडो करता हूँ, इसका काम नहीं है। कल को हो सकता है कि आप लोग को ये एज it is आप लोग को लिख के दे दे कि एग्जाम में इतना आना है, ठीक है। तो उस केस में आप लोग को ये सेंटीमीटर वगैरह चेंज करना पड़ेगा। ये जो वीथ दिख रहा है आप लोग को हॉरिजेंटल में, तो ये यहाँ से इसको भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से सारा चीज़ करते हैं। तो आप लोगों का ये वाला क्वेश्चन था। देन आप लोगों को एक नॉर्मल सा ब्लैंक स्लाइड ले लेना। अब जैसे कि आप लोग ये वाला देख सकते हो, इसके बाद आप लोग का ये वाला आया था, ये वाला इंसर्ट कराना था। कभी कभी मैनुअली भी आता है, लेकिन वो एम एस वर्ड के अंदर आता है, ठीक है। वो आप लोगों का पावर पॉइंट के अंदर यही वाला इक्वेशन आया था सेम, तो मैं यहाँ पर इंसर्ट करा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इस केस में आप लोग ये भी ले सकते हो, लेकिन आप लोग ब्लैंक ले लो तो ज़्यादा बेटर है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अभी न्यू एक ब्लैंक स्लाइड ले लेता हूँ। ब्लैंक स्लाइड लिया, देन आप लोग क्या करना है, इंसर्ट में चले जाना है। इंसर्ट में आप लोग सिंबल वाले सेक्शन दिख रहा है, इक्वेशन, इक्वेशन में आप लोग देख सकते हो आप लोग का जो क्वेश्चन है वो आप लोग पहले से एक बार देख लेना कौन सा दिया गया है। देन उस हिसाब से आप लोगों को क्या करना है, इक्वेशन देख लेना। तो इस केस में बायोनोम, बायोनोमियल थ्योरम वाला आप लोग का आया था, तो ये वाला मैं क्लिक कर देना है। जैसे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप लोग का आ जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देखो कुछ चेंजेस भी कर सकते हो। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग को समझ में आए, ठीक है। तो मैंने थोड़ा सा जूम कर दिया, ठीक है। और इसका देखो ये सारा जो एडिट भी कर सकते हो, लेकिन इस केस में कुछ भी एडिट नहीं करना। जैसे कि मैं मान लो कि देखो एन को करूंगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर रख देना है आपको एन में, यहाँ पर देखो एन को ये करा तो एन, एन ये हो चुका है। और इसी में मान लो कि बी लिखना है तो आप बी भी लिख सकते हो। जैसे देखो बी आ चुका है अभी, लेकिन अभी आप लोग को वही वाला लिखना है तो वही रहने देना है। ये जो एडिट, और एक होता है कि मैनुअली आप लोग को बनाना पड़ता है, ठीक है, तो वो मैं आने वाले दिनों में बताऊंगा एम एस वर्ड के अंदर, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अगर उस तरह का मैनुअल अगर टाइप करना आए तो उस केस में आप लोग को दो ही या तीन स्लाइड देखने को मिलेगा, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। यहाँ पर मैंने क्लिक करा, क्लिक करके आप लोगों को इसका भी साइज जो है थर्टी कर देना है, तो मैं इसका साइज थर्टी कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं थर्टी कर दिया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। इसको थोड़ा बहुत आप लोग मूव भी कर सकते हो, इसको बीचों बीच मैंने रख दिया। और इसको चाहो तो आप लोग देखो बोल्ड भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर आप लोग बोल्ड करोगे तो सारा बोल्ड हो जाएगा। और क्वेश्चन के अंदर बोल्ड ही फॉर्मेट में दिया गया तो मैं बोल्ड ही कर दिया। और यहाँ पर क्या बोला गया था उसके बाद insert footer as ADRE skill test and page number. आप लोग को देख सकते हो ये ADRE दिख रहा है सारा स्लाइड में और पेज नंबर भी दिख रहा है। तो ये इंसर्ट कराना है तो कैसे करते हैं एक बार मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो चलो तो ये करना है तो आप लोग किसी भी स्लाइड में रख सकते हो, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग जहाँ पर भी रखना चाहते हो रख दो, कोई इंसर्ट कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन आप लोग इंसर्ट में चले जाना, इंसर्ट में चले जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर देखो इंसर्ट टेक्स्ट के सेक्शन में आप लोग को हेडर फुटर दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग को एक तो स्लाइड दिखेगा और एक दिखेगा नोट, नोट्स एंड हैंड आउट। तो आप लोग हैंड आउट्स अभी नहीं करना है, क्योंकि हैंड आउट्स करोगे ना, हैंड आउट्स आप लोग को ये स्लाइड में नहीं दिखता है। आप लोगों को कब दिखता है, जब आप लोग प्रिंट आउट कर लेते हो। तो यहाँ पर हैंड आउट्स के लिए कुछ भी नहीं बोला गया, तो हम लोग इसको रहने देंगे। स्लाइड में चले जाना है, स्लाइड में चले जाने के बाद क्या बोला गया है आप लोगों को, स्लाइड नंबर देना है और फुटर आप लोग को लगाना है, ठीक है। स्लाइड नंबर और फुटर, कभी कभी डेट एंड टाइम भी बोलता है, जैसे कि देख सकते हो डेट एंड टाइम यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पर दिख रहा है ना, तो यहाँ पर स्लाइड नंबर बोला गया इस केस में, तो हम लोग स्लाइड नंबर दे देंगे। और फुटर, फुटर में क्या है, ADRE skill test, तो हम लोग ADRE skill test यहाँ पर क्या करेंगे, टाइप कर लेंगे। तो स्किल टेस्ट मैंने टाइप कर लिया, ADRE skill test. Then apply और अप्लाई ऑल, अप्लाई ऑल करोगे तो सभी चारों में आएगा, और सिर्फ अप्लाई करोगे तो सिर्फ इसी में आएगा। तो आप लोग को इस केस में अप्लाई ऑल करना है, तो मैं क्या करूँगा, अप्लाई ऑल। जैसे ही मैंने अप्लाई ऑल किया तो देख सकते हो इसी में भी आ चुका है, इसमें भी आ चुका है, दिख, दिख रहा है ना ये वाला। तो ये मैं कंट्रोल करके थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूँ, देखो देख दिख रहा है ना आप लोग को, ये तो आप लोग को दिख ही रहा होगा, तो ये आप लोग को दिख रहा होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग को लिखना था। इसको आप लोग कल को चाहो तो एडिट भी कर सकते हो, लेकिन इस केस में नहीं करना है। तो हम लोग को मतलब edit, edit in the sense, मतलब इसको बड़ा छोटा कर सकते हो, इसका साइज को बोल्ड कर सकते हो, इसका कलर को चेंज कर सकते हो, इसको बड़ा भी कर सकते हो, तो ये सारा चीज़ कर सकते हो। तो इसी तरह से आप लोग को ये वाला क्वेश्चन को सॉल्व करना था। तो आज का जो ये वाला जो क्वेश्चन था प्रीवियस ईयर का, बहुत ही ईजी था, और आने वाले दिनों में आप लोगों को कुछ और भी मैं डिफिकल्ट क्वेश्चन भी देखने को मिला था मिलेगा, जैसे कि आप लोगों को कुछ, जैसे कि आप लोगों को पाई चार्ट इंसर्ट कराना था, किसी किसी में आप लोगों को इमेज भी इंसर्ट कराना था, देन आप लोगों को और भी बहुत कुछ था, तो वो आप लोग को आने वाले दिनों में मिलते रहेगा। आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आप लोगों को सारा इन डिटेल में समझ में आ जाएगा। और अगर आप लोग को लगता है पेड कोर्स बाय करना तो आप लोग अपने हिसाब से खरीद सकते हो, ठीक है। और मैंने आप लोग को फ्री सोर्स भी बता चुका हूँ, लेकिन इंट्रोडक्शन वाला पार्ट एक बार आप लोग जरूर देख लेना। और अगर आप लोग को इसको प्रिंट आउट करना चाहते हो तो प्रिंट भी कर सकते हो। आप लोग को जो अगले बार एग्जाम में आया था वो आप लोगों को एक पेज के अंदर दो, एक पेज सॉरी एक पेज के अंदर दो स्लाइड को वहां पर आप लोग को प्रिंट करना था। तो किस तरह से प्रिंट करते हैं आप लोग कंट्रोल पी भी कर सकते हो, नहीं तो आप लोग इस तरह से यहाँ से भी प्रिंट कर सकते हो। फाइल में चले जाना, ठीक है, डायरेक्ट कंट्रोल पी करोगे तो भी हो जाएगा। देखो प्रिंट में मैंने गया, ठीक है। प्रिंट में जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाता है प्रिंट ऑल स्लाइड, ठीक है, फुल पेज स्लाइड, यहाँ पर आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट चीजें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखो फुल पेज, ये फुल पेज दिख रहा है ना। तो आप लोग क्या बोला गया था, अगले बार हैंड आउट लेना था, लेकिन टू टू स्लाइड, जैसे ही मैं टू स्लाइड में क्लिक करूंगा तो देखो एक पेज के अंदर आप लोग को दो स्लाइड दिख रहा है, ठीक है।
दिख रहा है ना, ये देखो एक पेज के अंदर दो स्लाइड और एक पेज के अंदर दो स्लाइड। तो इस तरह से आप लोग प्रिंट आउट ले सकते हो। तो इसी तरह से आप लोग को सेव करके जस्ट रख देना है, ठीक है। एग्जाम में आप लोग को वो जो इन्विजिलेटर होते हैं वो आप लोग का प्रिंट आउट ले लेते हैं। तो इसी तरह से ये वाला आप लोग का आज का क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट बनता है तो आप लोग मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हो, और कमेंट सेक्शन में आप लोगों को Telegram Channel का भी लिंक दिया जाएगा, तो वहाँ से आप लोग Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.